आइए मेरे kitchen में थोड़ा सा welcome है आपका। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta Tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल Mamta's Way में। तो चलिए, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैं नए अपने फ्लैट में शिफ्ट की हूँ, तो मैं नया dishwasher ली हूँ। तो थोड़ा सा मैं बोली थी आप लोग को अपने जो गृह प्रवेश का वीडियो मैं आप लोग के साथ शेयर की थी, उसमें बताई थी कि मैं डेमो आप लोग के साथ थोड़ा सा अपने dishwasher का शेयर करूँगी। तो चलिए आज डेमो देख लेते हैं कि ये dishwasher कैसे काम करता है और कितनी ईजिली हमारे बर्तनों को एकदम जर्म्स फ्री भी कर देता है, हाइजीनिक भी मतलब रखता है बर्तनों को, और कितने अच्छे से वो ड्राई कर देता है कि हम ट्रॉली वगैरह में डाल लेते हैं। और किस तरीके का मतलब बर्तन आप इसमें धो सकते हैं। आप एनोडाइज्ड बर्तन धो सकते हैं, स्टेनलेस स्टील का धो सकते हैं, एल्युमिनियम धो सकते हैं, क्रॉकरी आइटम्स, मतलब किस प्रकार के बहुत तरीके के बर्तन है ना, तो आप ग्लास का धो सकते हैं कि नहीं धो सकते। हर चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगी क्योंकि मैं अभी जस्ट एक्सपीरियंस कर रही हूँ इस मशीन से कितने फ़ायदे हैं। अगर आप चाहे तो ले सकते हैं और इसका प्राइस भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आइए मेरे kitchen में थोड़ा सा welcome है आपका। तो देखिए यही है हमारा dishwasher, थोड़ा सा मैं कवर करके रखी हूँ। और तो चलिए दोस्तों देख लीजिए, मैंने पावर ऑन कर दिया है, पावर ऑन है। और सेम इसका जो जितने मुझे फंक्शन और फीचर दिखते हैं ना, पूरा हमारा जो front loading जो आपका Washing Machine है ना, ठीक वही सब चीज़ इसमें भी है। आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है। उसमें भी इंटेंसिव है, जिसमें गर्म पानी करके सारे जो बोलते हैं ना कपड़े को धोते हैं, ठीक उसी प्रकार से इसमें भी क्विक है, इको है, प्री रिंस है, वही चीज़ है, ऑटो है। तो आप जिस पे सेट करना चाहें आप कर सकते हैं, हाफ लोड भी कर सकते हैं। और ये ना यहाँ देखिए ऑफ ऑन का बटन दिया है, बिल्कुल ये मशीन जो है साउंड नहीं करती है, एकदम आराम से आपके कार्य हो जाते हैं। मैंने इसके साथ बहुत सुंदर एक्सपीरियंस मेरा रहा है। और इसमें हम बीम से भी, मतलब ये जैसे बीम जेल है ना, इससे भी हम धो सकते हैं, लेकिन इसके लिए थोड़ा सा अलग टैबलेट्स वगैरह आते हैं, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ, थोड़ा सा शेयर करूँगी। और ये बहुत अच्छा है, देखिए कंपनी इसका Bosch कंपनी का है और इसका प्राइस हमारा पड़ा है फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो आप चाहें तो बड़ा भी ले सकते हैं, इससे छोटा भी ले सकते हैं, लेकिन अगर जो बहनें मेरा मेरी लेना चाहती हैं पक्का लीजिए, बहुत अच्छा। मेरा कार्य तो ये इतना इजीली मतलब कर देता है ना, कैसे मैं आपके साथ बताऊं। जब इसमें हम बर्तन डाल के और सुबह निकालते हैं, मैं तो रात में मैक्सिमम लोड करती हूँ और सुबह निकालते हैं जब ड्राई एकदम बर्तन मिलते हैं, जर्म्स फ्री और गरम गर्मा गर्म बर्तन, तो मन खुश हो जाता है। हम लोग kitchen के ट्रॉली में आराम से डाल देती हूँ, कोई कपड़े से पोंछने की हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है।
जब ऐसे तो हम जब बर्तन धोते हैं तो उसको कपड़े से पोंछ के ट्रॉली में डालते हैं, लेकिन इसको करने के बाद ना बहुत आसानी से हम बर्तन को ट्रॉली में डाल सकते हैं। तो चलिए थोड़ा सा अंदर का फंक्शन देख लेते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे ना प्रेस करना पड़ता है और फिर ये मशीन हमारी ओपन हो गई। और देखिए ये बहुत सुंदर है, अगर आप लोग एक बार यूज कर लेंगे ना फिर हाथ से बर्तन धोने का दिल नहीं करेगा। और मुझे थोड़ा ऐसे भी टाइम नहीं मिलता था बर्तन धो धो के, लेडीज़ लोग का तो आपको मालूम ही है। तो देखिए मैं ये देखिए ये जो इसमें दिया है ना, इसको आप खड़ा करके चाहें तो प्लेट्स को ऐसे स्टैंड करके रख सकते हैं। और देखिए ऐसे ये स्टैंड भी हो जाता है। और इसका सिस्टम है, फिर इसको आप ना ऐसे गिरा, यहाँ पे देखिए ये हुक जैसा दिया है, यहाँ से ये फिक्स हो जाता है। फिर इसको नीचे आप सुला के जैसे बड़े बर्तन पतीला वगैरह आप रख सकते हैं, तो इसको ऐसे सुला भी सकते हैं। और अगर चाहें तो खड़ा भी कर, ये आपके ऊपर टोटल डिपेंड करता है कि आपको कैसे करना है, ठीक है। तो ये ऐसे मैं पतीला वगैरह यहाँ रखूँगी तो इसको मैं सुला के रखती हूँ। और ये दिया है कटलरी, जैसे ना कुकर का सीटी वगैरह छोटे-छोटे जो पार्ट्स हैं जो कि गुम हो जाए या गिर जाए तो उसके लिए दिया है। और ऊपर में देखिए दिया है, और अंदर में देखिए ये एक ब्लेड दिया है, ये तो पानी को घुमाता है ना, जिससे बर्तन हमारे साफ होते हैं। और यहाँ पे ना सॉल्ट डालना है, तो देखिए ये ज़रूरी नहीं है कि आपको भी डालना है। अगर आपके सिटी का, आपके शहर का, आपके राज्य का अगर पानी अच्छा है, वाटर अच्छा आता है, तब आपको ना सॉल्ट डालने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन हमारे तरफ थोड़ा सा ना हार्ड वाटर आता है तो हमें तो डालना पड़ता है सॉल्ट, लेकिन आपको कोई ज़रूरी नहीं। अगर आपके यहाँ की पानी जो है अच्छा वाटर आता है तो आप लोग मत डालिएगा। और ये दूसरा वाला ट्रॉली है, तो देखिए इसमें भी मैं इसको जैसे ना सुला के रखती हूँ, यहाँ कटोरी वगैरह रखती हूँ। आप चाहे तो छोटे-छोटे प्लेट्स भी जैसे नीचे मैं बताई सेम ठीक उसी प्रकार से करना है। और इसमें भी आप स्पून को इसको सुला के भी ऐसे करके इसको मतलब खड़ा कर सकते हैं, तो यहाँ और बर्तन आ जाएंगे। और ऐसे करके आप ऐसे स्पून वगैरह इसमें डाल के, मतलब इसमें से तो ये चला जाएगा, इसीलिए ये दिया है, ठीक है, कटलरी। लेकिन आप चाहे तो बड़े-बड़े स्पून्स वगैरह इसमें भी स्टैंड कर सकते हैं, दो दिया है। अगर नहीं ज़रूरत है तो आप इसको फोल्ड कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं बर्तन कैसे लोड करूंगी वो भी मैं थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए आगे पहले देख लें कि इसमें क्या-क्या हमें डालना पड़ता है। ये सॉल्ट है, एक बार मैंने यूज किया है, फिर रबड़ लगा के रखी हूँ। तो ये दो केजी का मैं ली थी। अगर आपके राज्य का पानी अच्छा है, आपके सिटी का, तो आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, जो कि मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। अगर है तो आप उसको, इसको भरना पड़ता है, वो अपने आप ऊपर तक जब भर जाएगा तब आप छोड़ दीजिएगा। और इसको एक बार जब भर दीजिएगा तो तीन चार महीने आपको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये भी आपको समझ में आ गया। फिनिश कंपनी का है, रिंस एड है।
ये आ, आपको ना बर्तनों को साइन करने के लिए ना इसको डालना पड़ता है। तो ये बर्तनों को साइन करने के लिए इस रिंस एड को एक बार फिल कर देंगे ना, हर जो बोलते हैं ना, हर बार इसको लोड करने में आपको नहीं डालना है। थोड़ा सा मैं आपको डाल के दिखा देती हूँ। एक बार जब इसको इसमें डाल दिए ना, ये फुल हो जाएगा, उसके बाद आपको नहीं डालना। और कई वाश होगा, देखिए ये फुल हो जाएगा। एक बार आप इसको भर देंगे तो ये देखिए फुल हो जाएगा। उसके बाद ना ये कई वाश चलेगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और ये फुल करके आप छोड़ दीजिए। एक बार कर दिए तो कम से कम ये सिक्स सेवन वाश आपका इतना ही में चला जाएगा, एकदम आराम से एक बार हो गया। खाली मैं रखी थी आपको दिखाने के लिए। और इसमें ना, इसमें आप चाहें तो आ, ये, और देखिए ये भी फिनिश कंपनी का था और सारे चीज़ मतलब फिनिश कंपनी के लिए हूँ। आप चाहें तो अलग भी ब्रांड ले सकते हैं, टोटल आपके ऊपर डिपेंड करता है। बहुत सारे जैसे ना ड्राई डिटर्जेंट्स भी आते हैं, लेकिन मैं ये टैबलेट यूज करती हूँ। देखिए ये थ्री इन वन है, सब कुछ है इसमें। तो ये टैबलेट्स को हमें यहाँ डालना है। अगर मान लीजिए कभी टैबलेट्स आपका ख़त्म हो जाए तो साफ़ तो उतना जैसा ये साफ़ करता है ना वैसा बीम नहीं करता है, लेकिन प्लेट्स थाली वगैरह मैं एक्सपीरियंस की हूँ कर देता है। आपको कढ़ाई वगैरह उतना साफ़ नहीं करेगा, दूध का पतीला उतना अच्छे से नहीं करेगा अगर बीम डालते हैं तब। लेकिन ये टैबलेट्स अगर आप डालते हैं तो कैसी भी गंदगी हो, कितनी भी मोटी जमी हुई हो, एकदम क्लियर हो जाता है। ये टैबलेट्स अगर मेरा फिनिश हो जाता है तो मैं बीम भी यूज करती हूँ, ठीक है। और ये टैबलेट्स थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ता है, लेकिन आप एक बार जैसे ले लेंगे ना, ये सिक्स हंड्रेड का आया है, इसमें ट्वेंटी फोर टैबलेट्स हैं, तो बहुत दिन चलता है। बीच बीच में कभी हाफ लोड जब आप कर रहे हैं ना, सिर्फ प्लेट्स वगैरह जैसे थोड़ा सा रिंस वगैरह कर रहे हैं तो आप बीम से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये टैबलेट्स मैं रखती हूँ जब बहुत सारे बर्तन जमा हो जाते हैं और जैसे बहुत गंदे हैं तब मैं इसको मैक्सिमम मतलब इसी को यूज करती हूँ ना। कभी कभी बीच बीच में मैं बीम भी करती हूँ, तो अगर आप चाहें तो ले सकते हैं, घबराने वाली बात नहीं है। थोड़ा सा ये एक्सपेंसिव पड़ता है, ठीक है। तो चलिए इसको मैं, इसको ना गीले हाथ से नहीं छूना है, ठीक है। ये क्यों नहीं छूना है, क्योंकि जैसे ना फेविक्विक हाथ में लग जाता है ना प्लास्टिक के जैसा, ये भी लग जाएगा, जल्दी से छूटता नहीं है। तो इसको ड्राई हैंड से आपको छूना है, ठीक है। तो इसमें इसको डाल देंगे, इसको ऐसे रख देंगे। देखिए मैं रख दी, ठीक है। इसको रख के यहाँ देखिए एरो दिया है, इस एरो को हमें ऐसे करके ऐसे बंद करके एरो को दबा देना है। इसको दबाएंगे तो ये खुल जाता है, ठीक है। ये ब्लैक वाला जो बटन है ना, इससे ये खुल जाता है। और जो एरो दिया है, एरो को जाके ऐसे दबाएंगे तो ये बंद हो गया, लॉक हो जाता है। और इसको आपको छूनी नहीं है, बस ऐसे हो गया। अब बर्तन मैं लोड करूँगी।
तो चलिए दोस्तों देखिए मैं कैसे सजा रही हूँ। और इसमें ना एनोडाइज्ड जो कुकर वगैरह है वो नहीं डालना है। मेरे पास अभी कुकर मेरा जूठा नहीं है, अल्मोनियम का कुकर। और आप ना स्टीलनेस स्टील की चीज़ें और क्रॉकरी आइटम्स जैसे ना ये ज़्यादा क्लीन मतलब इसमें हो रहा है, जो स्टील के बर्तन मुझे लग रहा है बहुत अच्छे से साफ़ हो रहा है। और ये क्रॉकरी आइटम्स भी आप ऐसे सजा के इसमें देखिए आपको अपने तरीके से सजाना है। जितने बर्तन आपके मतलब ना जितने अच्छे से आप इसमें एडजस्ट कर लीजिए, सजा लीजिए, अरेंज कर दीजिए, वो आपके ऊपर टोटल डिपेंड करता है कि आप कैसे सजा रही हैं। तो देखिए मैं ना ऐसे थोड़ा सा बर्तन इसमें इकट्ठे कर लेने से थोड़ा फ़ायदा भी होता है कि आप बहुत सारे बर्तन एक साथ धो सकते हैं। मेरे ग्लास देखते हैं लोग तो हंसते हैं, देखिए मेरा ग्लास कितना बड़ा बड़ा है, आप लोग कहते होंगे कि हम लोग कितना पानी पीते हैं। <laughs> और देखिए ये और ना थोड़ा सा इसमें के जो मोटे से जूठे हैं ना वो हटा देने हैं। ये बहुत ज़्यादा आपको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जितने ये साइन करेंगे वो भी मैं आपके साथ दिखाऊंगी, शेयर करूंगी कि इतना खूबसूरती से ये बर्तन को साइन एकदम चमका देता है, जो बोलते हैं ना ओरिजिनल रियल लैंग्वेज में। देखिए कप्स वगैरह ना बहुत क्लीन करता है। जैसे कप्स वगैरह ना आप इसमें डालेंगे तो इतने अच्छे से मतलब क्लीन होता है कि उतने हम हाथ से कभी भी उतना अच्छे से हम नहीं उसको क्लीन कर सकते जितना खूबसूरती से ये मशीन कर देता है। ये सच में हमारा राइट हैंड हो गया है, इतना अच्छा ये काम करता है। जब तक मैं नहीं ली थी तब तक मुझे भी लगता था कि पता नहीं साफ़ करता होगा नहीं करता होगा, लेकिन लेने के बाद बहुत मुझे मतलब इसको लेके मुझे बहुत खुशी मिल रही है कि नहीं मैं सही चीज़ ली हूँ। तो देखिए अब लोड हमारा हो गया। अब मैं अपने तरीके से पूरा, आप और भी बर्तन इसमें डाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए जैसे कि हमारा लोड हो गया है, अब फिर मैं इसको अंदर ट्रॉली को डाल दूंगी। और देखिए ये मैं पूरे बर्तन को इसमें सेट कर दी। तो चलिए अब इसको भी अंदर डाल देती हूँ। और इसमें सोप मैं डाल ही दी हूँ और कहीं ये पानी वगैरह नीचे लीक नहीं होता है। तो देखिए अब इसको मैं बंद करती हूँ।
तो हमारे मेरे बर्तन थोड़ा सा ना ज़्यादा है तो इसको मैं ना इंटेंसिव पे सेट करूँगी। तो इंटेंसिव पे मैं इसको सेट कर देती हूँ। को इंटेंसिव पे सेट कर दी क्योंकि ज़्यादा बर्तन है, थोड़ा सा अच्छे से साफ भी हो जाता है और गर्म पानी में होता है, सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पे होता है, तो बर्तन थोड़ा जम्स फ्री हो जाते हैं अच्छे से। तो देखिए ढाई घंटे के लिए ये मेरा सेट हो गया और ये मैं यहाँ से स्टार्ट करती हूँ, ठीक है। स्टार्ट बटन यहाँ पे है और ये मैक्सिमम मैं रात को ही करती हूँ क्योंकि पूरी रात में अच्छे से मुझे वेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये मेरा आराम से धुल जाता है और सुबह उठते हैं तो इसको फिर आ, हम निकाल लेते हैं। और आप चाहें तो मतलब झटपट थोड़ा सा करना है तो प्री रिंस है, ये थर्टी मिनट्स का है, ये क्विक एकदम। आपके पास अगर वॉशिंग मशीन है फ्रंट लोडिंग तो सारे सिस्टम सारे फीचर्स समझ लीजिए कि उसी के जैसा है, बिल्कुल इसमें कहीं कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और ये बहुत सुंदर एक्सपीरियंस मेरा इसके साथ रहा है। और लेडीज़ के लिए ना ये रामबाण है, इतना मैं तो यही कहूँगी, एक ही वर्ड बोलूँगी कि ये पूरा रामबाण है, क्योंकि कमर पेन आजकल लेडीज़ों को बहुत अधिक होता है। देखिए इसमें ये अपना कार्य करने लगा, सारे इसके जो फंक्शन है वो चलने लगे और साउंड भी नहीं आता है। एक मिनट हो गया और ये अंदर, और इधर देखिए पूरा इसका सेटअप है। ये तो ये इसका देखिए यहाँ पे इनलेट है और वो आउटलेट है, तो इधर से ड्रेनिंग सिस्टम है, चला जाता है। और साउंड भी देखिए शायद आपको नहीं आ रहा होगा, और वो पानी से अच्छे से वॉश कर देता है एकदम अच्छे से। तो चलिए दोस्तों अब इसको हो जाने दीजिए वॉश, उसके बाद हम खोल के आपके साथ फिर शेयर करेंगे मशीन को ओपन करके कि कैसा वॉश हुआ है, ज़रूर दिखाऊंगी। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि आपने देखा था कि मैं ढाई घंटे के लिए सेट की थी इसको, तो ये हमारा जो है ये अपने आप धूल के बर्तन जो है मशीन अपने आप ऑफ हो जाता है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और सुबह मैं स्विच ऑफ कर दी थी जब उठी तो। और देखिए अभी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि इसमें कैसा बर्तन धुला है हमारा। और एक चीज़ और बता देती हूँ कि इसको धुलने के बाद ना, ऐसे तो मैं पूरी रात के लिए छोड़ दी थी, आप तुरंत मतलब हाफ एन आवर के बाद अपना ये मशीन जो है डिशवॉशर जो है इसका डोर ओपन कीजिएगा, क्योंकि इसमें से ना गर्म स्टीम निकलते रहता है, तो आपको हाफ एन आवर बाद इसको ओपन करना है। मेरा तो ठंडा हो गया है, मैं पूरी रात छोड़ दी थी तो। तो देखिए मैं इसको ओपन करके आपको थोड़ा सा इस डेमो दिखाती हूँ कि ये बर्तन कैसे चमकाता है और कितना क्लीन करता है, थोड़ा सा देख लीजिए। नीचे का ही निकालती हूँ, देखिए आपको दिखाना एक चीज़, ये मैं कल नहीं डाली थी कि मुझे लगा इसमें नहीं आएगा, लेकिन लास्ट में मैं डाल दी। देखिए इतना बड़ा बड़ा गमला भी मैं डाल देती हूँ, ये आटा गूँथने वाला गमला है, आप एक बार देख लीजिए कितना साइन कर रहा है, एक भी इसमें आपको ना कहीं जूठा कहीं स्पॉट वगैरह नहीं दिखेगा। देखिए इतना मुझे लगता है कि हम लेडीज लोग भी बर्तन को कितने भी घिस ले चमका नहीं पाते, कितना साइन कर रहा है देखिए। और एक तो जर्म्स फ्री है, दूसरे में ये एकदम ड्राई हो गया है, इसको आप आराम से कहीं भी रख सकते हैं।
और ये देखिए, ये जिसमें कॉपर का बॉटम है ना, ये देखिए इसको भी ना अपने तरफ से वो पूरी कोशिश करता है, एकदम साइन करता है। ये देखिए दूध का पतीला था और देखिए कितना खूबसूरत ये मतलब एकदम क्लीन हो गया, क्लियर हो गया है। तो ये हो गया। आप अल्मोनियम का कुकर, स्टील का कुकर डाल सकते हैं, लेकिन इसको मत डालिएगा। तो देखिए ये सारे बर्तन आपको अब कितना दिखाऊं, आप सारे बर्तन देख सकते हैं, एकदम चमक रहे हैं, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया हमारा नीचे का, ये सारे थाली प्लेट्स जो ये जितना चीज़ मैं डाली थी आप खुद देख लीजिए अपनी आंखों से इसका चमत्कार। तब आप लोग को लेने का बिल्कुल दिल करेगा, क्योंकि मैं तो खुश हो जाती हूँ भाई जब बर्तन एकदम क्लीन और साफ़ सुथरे ड्राई मिलते हैं। देखिए सारे बर्तन, एक भी बर्तन में आपको जूठे मतलब कहीं जूठा नज़र नहीं आएगा। और देखिए एकदम चमक रहे हैं। तो ये हो गया हमारा ऊपर का। अब ये नीचे का आपने देख ही लिया हर चीज़। देखिए इसको क्या दिखाना है, ये सब साइन कर रहे हैं। अब चलिए मैं ऊपर का भी थोड़ा सा दिखा, देखिए ऊपर भी एकदम साफ सुथरा हर चीज़, कहीं कुछ टूटता भी नहीं है, कप वगैरह भी एकदम क्लीन कर देता है, कहीं कुछ टूटता नहीं है। तो आप ऐसे करके छोटे छोटे जितनी चीज़ आप चाहे एडजस्ट कर सकते हैं। स्पून देख ही रहे हैं, ये मग देख रहे हैं, दूध पीने के लिए बच्चे रखे हैं मेरे। और ये देखिए ग्लास वगैरह थोड़ा साइन देख लीजिए। <laughs> मैं इसलिए आप लोग को दिखा रही हूँ ना कि मेरी बहनें अगर चाहें तो, अगर आप लेने लेने का मतलब प्लानिंग कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग हैं ना कि ताम झाम की वजह से कुछ नहीं लेते हैं कि बहुत सारा लफड़ा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये मुझे लग रहा है कि वॉशिंग मशीन से भी ज़्यादा सक्सेस है और लेडीज़ का जीवन जैसे लग लग रहा है कि एकदम हम लोग का जैसे काम ही एकदम ये सही से कर दे रहा है, इतना ईजिली कर रहा है। देखिए आप खुद देखिए चाय के जो छलनी है इसको कैसे साइन किया, एक एक इसका ना होल आपको दिखने दिख रहा होगा। तो इस प्रकार से हर चीज़ को आपको साइन कर दिया। आ, स, हर चीज़ इसमें से ना चमक रहा है, एक भी चीज़ नहीं है कि जो ना चमक रहा हो, देख रहे हैं ना। तो आप अगर आप चाहें तो ले सकते हैं। तो यही मेरा वीडियो था, मुझे दिखाने का मेरा यही मकसद था कि अगर आप सोच रहे हैं तो इसको ज़रूर लीजिए। जैसे एक एक चीज़ होता है ना कि घर में लेके वेस्टेज हो जाता है, फिर कहीं ना कहीं उसको रख दो, किसी काम का नहीं रहता है। तो जितना वॉशिंग मशीन एक लेडीज़ की ज़िंदगी में मतलब इम्पोर्टेंस है उसका और इम्पोर्टेंट है, उतना ही ज़्यादा मुझे लग रहा है ये डिश वॉशर। जब तक मैं ली नहीं थी मुझे भी लग रहा था कैसे होता है क्या होता है, लेकिन अब मुझे इसका बेनिफिट पता चला, ये बहुत अच्छा है। ट्रॉली में लगाऊंगी तो जा रही हूँ लगाने। तो यहीं तक का था हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।